हेलो हाय दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कक्षा 10वीं की बोर्ड की इस बेला में। आपके जीवन की सबसे पहली बोर्ड की ये एग्ज़ाम होगी क्लास 10th में, कक्षा 10वीं में। तो आज हमारी सेकंड क्लास है, फर्स्ट क्लास हमारी हो चुकी है। तो जो भी बच्चे आज पहली बार हमसे जुड़े हैं वो पहले लेक्चर 1 देखें, then वो लेक्चर 2 पर आएँ तो ज़्यादा चीज़ें क्लियर होगी। डायरेक्टली सेकंड लेक्चर देखोगे तो कुछ चीज़ें आपको समझ में नहीं आएगी, इसलिए आप सीक्वेंस में ही चीज़ों को देखें। तो चलिए समय खराब ना करते हुए हम कहानी को शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो लास्ट क्लास में आपको मैंने एक सवाल दिया था, जब हमारी क्लास एंड हुई थी तो मैंने आपसे कहा था कि ये आप सेल्फ करेंगे और ये जो क्वेश्चन है वो सॉल्व होगा। आपको एक कॉन्सेप्ट मैंने कल बताया था और वो कॉन्सेप्ट क्या था? कॉन्सेप्ट था दूल्हा और दुल्हन वाला कोई कॉन्सेप्ट, जो कि आपको मैंने पिछली क्लास में पढ़ाया है। तो इसीलिए अगर कोई बच्चा नया है तो पिछली क्लास पहले देखो, तभी जाके आप इन चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ पाओगे। तो चलिए, पिछली क्लास में हम लोगों ने आपको बताया था कि 2 का मतलब क्या होता है दुल्हन, 5 का मतलब होता है दूल्हा, और जब दोनों का मल्टीप्लाई होता है 2 का और 5 का मतलब शादी होती है, तो आंसर में 0 आता है। ठीक है, तो शादी का मतलब हम नंबरों में अगर रिलेट करें तो शादी का मतलब 0, 2 का मतलब दुल्हन और 5 का मतलब दूल्हा। तो कहने का मतलब ये है कि किसी भी नंबर के प्रोडक्ट में, है ना, कभी भी किन्हीं नंबरों का हम प्रोडक्ट करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे, तो गुणा करने में आंसर में 0 तभी आएगा जब उन नंबरों में 2 और 5 होगा, मतलब दूल्हा और दुल्हन होगी तो ही शादी पॉसिबल है, अदरवाइज नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे हमारे पास जो सवाल था, और ये जो सवाल है कक्षा 10वीं 1.1 जो प्रश्नावली होती है उसमें क्वेश्चन नंबर 5 में आपको एक सवाल मिलेगा ये वाला। पर मैंने आपके पास 3 लिए, 1 2 3। आपके पास एनसीईआरटी की जो बुक होती है, जो स्कूल में आपको बुक पढ़ाई जाती है, उसमें केवल ये एक ही सवाल मिलेगा, पर मैंने 3 ले लिए ताकि आप चीज़ों को बेहतर समझ पाओ, रटो नहीं। ठीक है, तो डिस्कस करते हैं। आप सभी को एक बात बहुत अच्छे से पता चल गई, आप सभी को एक बात बहुत अच्छे से पता चल गई कि सर किसी भी आंसर के एंड में 0 तभी आता है जब वो नंबर किनका प्रोडक्ट हो, 2 और 5 का। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहला जो हमारे पास सवाल है वो क्या है, 4 to the power n। तो इसने कहा है कि क्या n का कोई ऐसा वैल्यू है, n का एक ऐसी कोई प्राकृत संख्या है, और प्राकृत संख्या क्या होती है मैंने आपको बताया था, गिनने वाली संख्याओं को ही प्राकृत संख्या कहते हैं। मतलब यहाँ पर जो n है उसको आप क्या पुट कर सकते हो, n का मान 1 2 3 कुछ भी रख सकते हो। तो आपसे पूछा यह गया है कि क्या n के लिए कोई एक ऐसा मान है इनमें से, प्राकृत संख्याओं में से, कि जो यहाँ रखें और हम सॉल्व करें तो आंसर में 0 आए। तो आंसर में 0 तभी आता है, आंसर में 0 तभी आता है जब उस नंबर के प्रोडक्ट में या गुणनफल में क्या हो, उस नंबर के अभाज्य गुणनखंडों में 2 और 5 आना चाहिए। तो सबसे पहले हम इसके अभाज्य गुणनखंड करेंगे, अभाज्य गुणनखंड करेंगे 4 के, तो 4 का क्या होगा, 2 गुणा 2, और इस पूरे की पावर हम लिख देंगे n। क्या आपको क्लियर हो रही बात? कुछ नहीं, मैंने बस 4 को ऐसे लिखा। अब आप यहाँ देखिए कि क्या इन दोनों नंबरों में ये 2 क्या है, दुल्हन है, 2 क्या है, दुल्हन है, दोनों ही दुल्हने हैं। अब मैं आपको बस रिपीट ये करना चाह रहा हूं <clears throat> कि किसी भी उत्तर में 0 कब आता है।
<clears throat> जब 2 और 5 हो, दोनों होना चाहिए, दुल्हन भी होनी चाहिए और दूल्हा भी होनी चाहिए तो ही शादी होगी। अकेली दुल्हनों के होने से शादी नहीं होगी, अकेले दुल्हों की वजह से शादी नहीं होगी। 2 को भी होना पड़ेगा और 5 को भी होना पड़ेगा। जरा आप अपने सवाल में देखो, क्या यहाँ पर 5 है? नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ पर दोनों ही प्रोडक्ट 2 है। तो आप यहाँ पर लिखोगे अतः 4 to the power n is equal to 2 the power 2 गुणा 2 की घात n। यहाँ 4 के अभाज्य गुणनखंडों में, जब हमने 4 के अभाज्य गुणनखंड किए, कैसे? ऐसे अभाज्य गुणनखंड ऐसे होते हैं, इस विधि को बोलते हैं अभाज्य गुणनखंड करने वाली विधि। एलसीएम नहीं बोलते बच्चा, है ना, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं एलसीएम हो रहा है, इसको एलसीएम नहीं बोलते। एलसीएम हम इस क्लास में पढ़ने वाले हैं, अगली क्लास में। फिलहाल आप ये देखो कि ये जो मेथड होती है इसको बोलते हैं अभाज्य गुणनखंड करने की विधि है। ये अभाज्य गुणनखंड करने की एक विधि है। तो मैंने 4 के अभाज्य गुणनखंड किए और अभाज्य गुणनखंडों में क्या आना चाहिए? 2 और 5। अगर 2 और 5 आया तो उसके उत्तर में, उसके आंसर में, सॉल्यूशन में 0 आएगा। 2 और 5 नहीं आया तो सॉल्यूशन में 0। तो आपको समझ में आ गया कि यहाँ पर 2 तो आया है, दुल्हन तो आई पर दूल्हा नहीं है, इसका मतलब इसके आंसर में कभी भी 0 आ ही नहीं सकता है, इनका मान कुछ भी हो। अतः 4 के अभाज्य गुणनखंडों में, ऐसे आपको लिखना पड़ेगा व्यवस्थित तरीके से, गुणनखंडों में 2 है परंतु 5 नहीं है, दुल्हन है परंतु दूल्हा नहीं है, अतः n के किसी भी मान के लिए निम्नलिखित संख्याएं, किसी भी मान के लिए संख्या के अंत में शून्य नहीं आएगा, शून्य नहीं आएगा। क्या बात समझ में आई आपको? शून्य तभी आता है ना जब दूल्हा और दुल्हन दोनों होते हैं, या तो अकेला ही है, ठीक है। ऐसे ही सेम टू सेम, अब मैं ये दोनों नहीं करके बताऊंगा आपको, ये आप खुद करेंगे। देखो यहाँ पर लिखना यही सब है, बस आपको क्या करना है, 6 टू the power n, देखिएगा जरा, 6 टू the power n को हम क्या लिखेंगे सर? 6 का मतलब होता है 2 मल्टीप्लाई 3 और इसकी पावर n। अब आप यहाँ पर देखो कि सर दुल्हन तो है पर क्या दूल्हा है? नहीं है। 3 है, 3 दूल्हा नहीं है, वो बाराती है, तो यहाँ पर भी शादी नहीं होगी, और शादी जब नहीं होगी तो इसका मतलब कि इसके एंड में यहाँ पर 0 नहीं आएगा। ऐसे ही अगला सवाल क्या है, 15 टू the power n। देखो यहाँ पर ट्विस्ट है, 15 को हम लिख सकते हैं 3 इंटू 5, 3 गुणा 5। ये कैसे लिखते हैं अपन? <clears throat> 6 के गुणनखंड करेंगे तो 2 से भाग जाएगा 3 बार, 3 से भाग जाएगा 1 बार, मतलब 6 को आप लिख सकते हो 2 गुणा 3, 3 2 6, ठीक है। 15 को हमने ऐसे ही किया, 15 को अगर हम ऐसे करेंगे तो क्या आएगा देखो जरा, 15 को करेंगे तो 3 से डिवाइड करेंगे 5 बार और 5 से डिवाइड करेंगे तो 1 बार। 15 को लिखेंगे हम 3 गुणा 5, है ना, तो ये 3 गुणा 5 लिखा। तो यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर दुल्हन है पर दूल्हा नहीं है, इसलिए उत्तर में 0 नहीं आएगा। यहाँ पर दूल्हा है पर दुल्हन नहीं है, 5 है पर 2 नहीं है, इसलिए यहाँ पर 0 नहीं आएगा। मतलब तीनों ही सवालों में n का ऐसा मान हो ही नहीं सकता जिसके लिए उसका जो आंसर है उसमें एंड में 0 आए। क्लियर बात? तो लिखने का तरीका आपका ये होना चाहिए। क्लियर बात? चलिए, तो ये सवाल हमने कल दिया था, तो आपका एनसीईआरटी का एक सवाल भी हो चुका है। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे, ठीक है। तो ये तो हमने कल की क्लास में जो आपको डाउट था वो क्लियर किया। अब हम आज की क्लास में आगे बढ़ेंगे और आज की क्लास में हम लोग देखेंगे जो आज हम सीखने वाले हैं। तो आज आपके कुछ भ्रम दूर होंगे। पहले से आपको ये चीज़ें पता है, पर सही तरीके से पता होना बहुत ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें मैं नई नहीं पढ़ा रहा हूँ आपको, पहले किसी न किसी क्लास में पढ़ाई गई है, पर आज जो चीज़ें आप सीखोगे वो आप हमेशा याद रखोगे, मतलब आप चाहोगे तो भी चीज़ों को आप भूल नहीं पाओगे, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम सीखेंगे गुणनखंड, इसको अंग्रेजी में कहते हैं बेटा फैक्टर, ठीक है। अभाज्य गुणनखंड, इसको अंग्रेजी में कहते हैं प्राइम फैक्टर, ठीक है। तीसरा हम सीखेंगे एलसीएम और एचसीएफ, लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक, एंड म बोलते हैं शॉर्ट में, ठीक है, हिंदी में। ऐसे ही हम लोग एलसीएम एचसीएफ में संबंध, ठीक है, तो लिखा ही है एलसीएम और एचसीएफ में संबंध निकालेंगे। तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं। तो आज की क्लास में हम लोग ये चीजें डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे पहली चीज हमारे पास क्या है, गुणनखंड। तो सबसे पहले हम लोग मित्र समझेंगे गुणनखंड क्या होते हैं, ठीक है। तो सपोज मैंने एक नंबर ले लिया 15, जरा ध्यान से देखिएगा 15, और ये चीज मैंने कल की क्लास में भी बताई थी, अगर आप मेरी कल की क्लास देख चुके हैं तो ठीक है। कल की क्लास में मैंने बताया था कि 15 जो है वो किससे किससे पूरा पूरा डिवाइड होता है। तो आप लोगों ने कहा कि सर 15 जो है वो किससे किससे पूरा पूरा डिवाइड होगा, तो 15 में 1 का भाग भी जाएगा, 3 का भाग भी जाएगा और 5 का भी जाएगा। तो इसका मतलब कि 15 के टोटल 3 गुणनखंड हैं। कितने गुणनखंड हैं? 3। और अगर मैंने पढ़ा था कि भाज्य और अभाज्य संख्याएं पढ़ाई थी। भाज्य संख्या क्या होती है? ऐसी संख्याएं जिसके 2 से ज्यादा गुणनखंड हो, 2 से ज्यादा, 1 2 3 गुणनखंड है, तो ये तीनों ही इसके गुणनखंड हैं। तो हम लोग कह सकते हैं कि 15 के गुणनखंड क्या होंगे? 15 के गुणनखंड, 15 के गुणनखंड, 15 के गुणनखंड क्या हो गए? 1, 3 और 5, ये 15 के गुणनखंड है, ठीक है। ऐसे अगर मैं आपको कोई नंबर दूसरा दे दूं, सपोज मान लो मैंने एक और नंबर दे दिया आपको, मैंने एक नंबर दिया आपको 18, तो बताओ 18 के क्या गुणनखंड होंगे? तो आपने कहा सर 18 किससे किससे डिवाइड होता है, तो 18 के गुणनखंड क्या होंगे? 18 के गुणनखंड, तो 18 के गुणनखंड क्या होंगे? ठीक है, तो 18 किससे किससे डिवाइड होता है? 1 से, 2 से, 3 से, 6 से और 18 से, ठीक है। तो ये गुणनखंड किसके हो गए? 18 के। 18 इन इन नंबरों से डिवाइड होता है, मतलब ये उसके गुणनखंड हो गए, ठीक है। तो उम्मीद है आपको गुणनखंड समझ में आया। पर अब ध्यान समझिएगा, गुणनखंड तो हमने समझ लिया कि सर ये होते हैं गुणनखंड। अब अगर मान लो आपसे पूछ लिया जाए कि 15 के कितने गुणनखंड होंगे, तो 15 के कितने गुणनखंड हैं? टोटल 3। कौन कौन से? 1, 3 और 5। 18 के कितने गुणनखंड है? 1, 2, 3, 4 और 5 गुणनखंड है। कितने गुणनखंड है? 5। अब अगर मैं आपसे पूछ लूं कि बताओ 500 के कितने गुणनखंड होंगे, 500 के, तो 500 के गुणनखंडों की संख्या आप नहीं बता सकते हो। क्या क्या होंगे वो छोड़ो, आप कितने होंगे ये बताना है। जैसे इसके कितने गुणनखंड है? 3, इसके कितने हैं? 5। तो ऐसे ही आपको 500 के गुणनखंड बताना है, तो आप लोग नहीं बता पाओगे। क्यों? क्योंकि 500 किससे किससे डिवाइड होता है हम इतनी आसानी से नहीं बता सकते। 500 किन किन नंबरों से डिवाइड होता है हम इतनी आसानी से नहीं बता सकते। तो वहां पर हम लोग क्या ट्रिक यूज करेंगे, क्या लॉजिक यूज करेंगे, उस लॉजिक को समझिएगा। तो यहाँ पर एक लॉजिक है कि बिना मैं ये लिखे बता सकता हूँ कि इसके गुणनखंड कितने आएंगे। वो कैसे? तो हम लोग लिखेंगे 15 और 15 के हम निकालेंगे क्या? अभाज्य गुणनखंड। ये जैसे हम करते हैं ना ऐसे, इसको बोलते हैं अभाज्य गुणनखंड निकालना। कौन से गुणनखंड? अभाज्य, अभाज्य गुणनखंड विधि है ये, ठीक है। तो अभाज्य गुणनखंड विधि में क्या होता है, हमें केवल अभाज्य गुणनखंड पता चलते हैं। जैसे इसके 3 गुणनखंड है, पर तीनों में एक ना तो भाज्य ना ही अभाज्य है, एक ना तो भाज्य है ना ही अभाज्य है, एक के ना तो 2 बच्चे हैं ना 2 से ज्यादा हैं, इसलिए वो ना तो भाज्य आएगा ना ही अभाज्य। कल की क्लास में आपको क्लियर किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे 3 और 5 ये दोनों ही अभाज्य हैं, ये भी अभाज्य और ये भी अभाज्य हैं। तो इसमें सबसे पहले 2 से भाग जा रहा है क्या? नहीं, तो किससे देंगे? 3 से। कितनी बार? 5 बार। फिर 5 से कितनी बार? 1 बार। तो ये होते हैं 15 के अभाज्य गुणनखंड। गुणनखंड का गुणनफल रूप, गुणनफल रूप मतलब मैं 15 को उसके अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिख रहा हूं। तो 15 जो है उसको हमने अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखा, तो 15 को हम लिख सकते हैं 3 गुणा 5। तो ये 3 और ये 5 ये दोनों ही अभाज्य हैं। अब आप देखोगे कि 3 कितनी बार है यहाँ पर? एक बार। 5 कितनी बार है? एक बार। तो कुल गुणनखंडों की संख्या कितनी है इसकी? 3। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, कुल गुणनखंड कितने होंगे इसके? कुल गुणनखंड, ये 2 गुणनखंड हैं पर ये कुल नहीं है, ये केवल अभाज्य गुणनखंड है, अभाज्य गुणनखंड है ये। और कुल गुणनखंड कितने होंगे? तो कुल गुणनखंडों की संख्या, गुणनखंडों की संख्या, कुल गुणनखंडों की संख्या क्या होगी? तो कुल गुणनखंडों की संख्या निकालने के लिए क्या करना है आपको, ये जो नंबर है इन पे जो पावर लगी है, घात जो लगी है, उस घात को एक एक बढ़ा के लिखना है आपको। उस घात को क्या करना है, एक एक बढ़ा के लिखना है। यहाँ पर ध्यान दो, एक हमने गलती की है सर, 15 भी तो इसका एक गुणनखंड होगा ना, खुद खुद 15, ऐसे यहाँ पर भी खुद 18 लिखा है पर यहाँ 15 नहीं लिखा, तो टोटल गुणनखंड कितने हो गए इसके? 4 हो गए।
ठीक है, 18 भी आएगा, तो टोटल गुणनखंड हो गए 4। हमने गलती की थी, 15 भी तो 15 से डिवाइड होगा ना, तो कुल गुणनखंड कितने हो गए 4। तो अब क्या करना है आपको, ये जो पावर है ना 1, यहाँ पर इस 1 को एक बढ़ा के लिखना है। जैसे यहाँ 1 है तो आप यहाँ 2 लिखोगे, अगर यहाँ 2 होता तो आप यहाँ 3 लिखते, अगर यहाँ पर 4 होती घात तो आप यहाँ 5 लिखते। मतलब जो भी घात है उससे एक बढ़ा के लिखना है। तो यहाँ देखो क्या है 1, तो यहाँ पर लिखोगे 2, यहाँ क्या है 1, तो आप यहाँ लिखोगे 2, तो उत्तर कितना आ गया 4। कौन कौन से होंगे हमें नहीं पता, पर यह पता चल गया कि 4 गुणनखंड है। 4 दुनिया में ऐसे नंबर हैं जो 5 को पूरी पूरी तरह डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। दुनिया में 4 ऐसे नंबर हैं जो 15 को पूरी पूरी डिवाइड कर सकते हैं, 5 को नहीं, 15 को पूरी तरह डिवाइड कर सकते हैं। क्लियर। चलिए, तो ऐसे आप 18 की बात करो तो 18 को भी आप फैक्टर करोगे, मैं यहाँ पर करके दिखा देता हूँ आपको। अगर मान लो मैं 18 की बात करूँ तो 18 के गुणनखंड क्या होंगे भैया, पहले किससे भाग जाएगा 2 से, कितनी बार 9 बार, फिर किससे 3 से, कितनी बार 3 बार, फिर किससे 3 से, कितनी बार 1 बार। तो मैं 18 को क्या लिख सकता हूँ, मैं 18 को लिख सकता हूँ भैया, यहाँ पर लिख देता हूँ, 18 को हम लोग लिख सकते हैं, चलो तो 18 को हम लोग लिखेंगे क्या, ये 15 को लिखा था, अगर हम लोग 18 को लिखना चाहें तो 18 जो है वो किसके बराबर है, दिख रहा है क्या, 2 की पावर 1 है और 3 की पावर 2 है, दिख रहा है, विजिबल है, वेरी गुड। 2 की पावर 1 और 3, तो यहाँ पर 1 है तो हम क्या लिखेंगे, टोटल गुणनखंड कितने हो जाएंगे 18 के, अगर यहाँ 1 है तो हम क्या लिखेंगे 2, इससे ज्यादा, यहाँ 2 है तो हम क्या लिखेंगे 3, तो आंसर कितना आएगा 6, 6 गुणनखंड होते हैं। तो 18 के टोटल कितने गुणनखंड होते हैं 6। हमने यहाँ गलती की होगी, जरा चेक करो, 1 से भाग जाता है, 2 से भी जाता है, 3 से भी जाता है, और भैया हम लोगों ने यहाँ पर 9 नहीं लिखा, क्या नहीं लिखा 9, 9 से भी तो भाग जाता है। तो देखो ये गलतियां होती है, ठीक है, मतलब आप अगर ढूंढने जाओगे तो नहीं ढूंढ पाओगे, पर जब ये वाला ट्रिक लगाया तो हमें एग्जैक्ट पता चल रहा है कि सर इसके गुणनखंड 6 होने थे, हमने गलती से 5 ही लिखे, इसका मतलब एक नंबर हमने छोड़ दिया है। तो अब हमें पता चल गया कि इसके गुणनखंड तो पक्का पक्का कितने आएंगे, 18 के कुल गुणनखंड टोटल 6 आएंगे, गलती से हमने 5 ही लिखे, एक छूट गया था। अब सोचो जब 18 के गुणनखंड लिखने में हम चीजें छोड़ रहे हैं तो 500 गुणनखंड लिखने में तो पक्का छोड़ देंगे। तो इसलिए अगर आपसे पूछ ले कि 500 के गुणनखंड कितने होंगे, 500 के, सवाल क्या है आपके पास, एग्जाम्पल 500 के गुणनखंडों की संख्या, गुणनखंडों की संख्या। तो अब मुझे एक बात बताना, 500 के गुणनखंड कैसे करोगे, क्या ऐसे करना जरूरी है, आप बताओ, क्या ऐसे लिखना जरूरी है? बिल्कुल भी नहीं। मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट दिया है, ऐसे नहीं करना, ऐसे कर सकते हो, 500 के गुणनखंड आप ऐसे निकाल सकते हो, पर मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट दिया था, चलो ऐसे निकाल लो एक बार। अगर मैं इसमें 2 का भाग दूंगा तो कितना आएगा बेटा 250, फिर 2 का भाग देंगे तो कितना आएगा 125, फिर 5 का भाग देंगे तो कितना आएगा 25, फिर 5 का भाग देंगे तो कितना आएगा 5, और अगेन 5 का भाग देंगे तो कितना आएगा बेटा 1। इसका मतलब मैं 500 को क्या लिख सकता हूं, मैं 500 को लिख सकता हूं 2 की पावर 2, 2 कितनी बार है 2 बार, और 5 की पावर कितनी है 3। तो कुल गुणनखंड कितने हो जाएंगे, कुल गुणनखंड, कुल गुणनखंड कितने हो जाएंगे, गुणनखंडों की संख्या लिखेंगे, कुल गुणनखंडों की संख्या 500 को कितनी ऐसी संख्याएं हैं जो पूरी पूरी विभाजित कर सकती है, डिवाइड कर सकती है। तो क्या सीखा था हमने, जो भी पावर लगी है उसको एक बढ़ा के लिखो, 2 है तो 3, यहाँ 3 है तो यहाँ 4, मतलब टोटल आएंगे 12। तो 12 गुणनखंड ऐसे होंगे, ऐसे 12 नंबर तुम निकाल सकते हो जो 500 को पूरा डिवाइड कर सकता है। ऐसे 12 नंबर हम लोग निकाल सकते हैं जो 500 को पूरा पूरा डिवाइड कर सकता है। अब मैं ये कह रहा हूं कि भैया अगर आप ये भी कर रहे हो और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आया तो आप ऐसे नहीं कर सकते। ऑब्जेक्टिव अगर आपसे पूछ लिया, सही विकल्प में पूछ लिया है तो इतना नहीं करना है, आपको समय खराब नहीं करना है। आप खुद सोचो, 500 के गुणनखंड करना है, सबको पता है उत्तर में 2 जीरो दिख रहे हैं, तो जीरो कब आते हैं, जब किसी की शादी होती है। और शादी किसकी होती है, दुल्हन और दूल्हे की। तो यहाँ पर 2 शादियां हैं, 1 और ये 2। जब शादियां 2 ही है तो पक्का पक्का यहाँ पर 2 दुल्हनें होगी और 2 दूल्हे भी होंगे। इन दोनों की शादी में ये जो हैं यही मिलके 0 बने हैं। क्या बने हैं ये, 0। पर एक दूल्हा यहाँ पर कवारा भी है, तो इसका मतलब दूल्हे 3 थे। हाँ या ना? एक बार क्लियर करते हैं फिर से। 500 में आप देखोगे कि 2 जीरो हैं, मतलब शादियां 2 ही है। तो 2 शादियां तभी संभव है जब 2 दुल्हनें हों और दूल्हे भी कितने हों, 2 हों। दुल्हने 2 हो और दूल्हे भी 2 हो, तो ये दोनों ने शादी कर ली। पर एक दूल्हा यहाँ पर आपको दिख रहा है कवारा जिसकी शादी नहीं हुई है, तो वो अलग से आएगा। तो टोटल दूल्हे कितने थे, 3। तो डायरेक्टली आप गुणनखंड कर सकते थे, आपको ऐसे करने की जरूरत ही नहीं थी। अब आप लिखोगे असल कुल गुणनखंड कितने होंगे, तो कुल गुणनखंडों की संख्या, कुल, या आप लिख लोगे कुल गुणनखंडों की संख्या, कुल गुणनखंडों की संख्या क्या होगी। तो आप लोगों ने लिख दिया कि सर कुल गुणनखंडों की संख्या अगर हमें निकालना है तो आपने सिखाया है पावर अगर 2 है तो यहाँ एक ज़्यादा लिखो 3, पावर यहाँ 3 है तो एक ज़्यादा लिखो 4, तो आंसर कितना आ गया 12। उम्मीद है आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। अब मेरी बात ध्यान सुनना, ये जो चीज़ है, ये जो किया हुआ है सवाल ऐसे, इसको बहुत सारे बच्चे हिंदी मीडियम में क्या कहते हैं कि हम एलसीएम निकाल रहे हैं। तो बेटा ये एलसीएम नहीं है, ये जो विधि है, ये जो मेथड है, ये विधि है अभाज्य गुणनखंड निकालने की विधि। तो आप लिख लो इसको कि ये अभाज्य गुणनखंड निकालने की विधि है, जिससे हमें केवल ऐसे नंबर पता चलते हैं, 500 को डिवाइड करने वाले केवल ऐसे नंबर पता चलेंगे जो अभाज्य हैं, सारे नंबर पता नहीं चलेंगे। ऐसे तो 12 नंबर हैं जो 500 को डिवाइड कर सकते हैं, पर अभाज्य गुणनखंड कितने हैं? केवल 2, एक 2 है और दूसरा 5 है। 500 को एक 2 और एक 5, दो ऐसे नंबर हैं जो डिवाइड कर सकते हैं और ये दोनों ही अभाज्य हैं। 2 और 5 अभाज्य की परिभाषा मैंने आपको पढ़ाई है, ये दोनों ही अभाज्य। बाकी जो दूसरे होंगे गुणनखंड जो 500 को डिवाइड करेंगे, जैसे 10 से भी डिवाइड होता है, 50 से भी होता है, 100 से भी होता है, तो ये भी उसके गुणनखंड है, पर यह अभाज्य नहीं है, ये भाज्य गुणनखंड है। तो कुल गुणनखंडों में भाज्य गुणनखंड भी है, इसमें अभाज्य गुणनखंड भी है और इसमें एक भी है, एक यवज। तो ऐसे करके ये सारे मिलके 12 हो रहे हैं, ठीक है। पर अगर हम इसमें से अभाज्य गुणनखंडों की बात करें तो कितने हैं, 2। 500 के अभाज्य गुणन कितने हैं, 2। टोटल कितने हैं, 12, और एक ये हो गया, कितने हो गए, 3, 2 ये और एक 3, तो भाज्य वाले कितने आएंगे, 9 आएंगे, हो गए टोटल 12। आप ऐसे निकाल सकते हो। तो ज़्यादा डिटेल में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैंने थोड़ा ज़्यादा डिटेल में पढ़ा दिया क्योंकि आप एमपी बोर्ड के छात्र हो तो इतना डीप में चीज़ें आपसे पूछी नहीं जाएगी। पर फिर भी अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो फ्यूचर में जब आप कहीं आगे तैयारी करोगे या नौकरी की एग्जाम दोगे तो वहाँ आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हो जाएगा, आप दूसरे बच्चों को ओवरटेक कर जाओगे। और आपको पता है कि आप हिंदी मीडियम के छात्र हो, that means ये बात अच्छे से क्लियर है मुझे और आपको कि हिंदी मीडियम में वही बच्चा अभी पढ़ रहा है। मैक्सिमम बच्चों को देखें, सारे हो सकते कोई अच्छे बच्चे भी हों, पर मैक्सिमम हिंदी मीडियम की स्कूल्स में या गवर्नमेंट स्कूल्स में वही बच्चे पढ़ते हैं जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, मतलब जिनकी इकोनॉमिकल स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, बहुत पैसा नहीं है उनके पास। तो सीधा सा मुद्दा है कि आप बहुत लंबी पढ़ाई करोगे तो पैसा बहुत लगेगा कॉलेज वगैरह में, उसके बाद तैयारी करने में। तो आपको चाहिए कि जितनी जल्दी हो सके नौकरी लगे। तो 10वीं का गणित आप अच्छे से पढ़ो ईमानदारी से। अगर आप 10वीं का गणित अच्छे से पढ़ते हो तो आप एमपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम्स होता है 12वीं के बाद, वो दे सकते हो। एक जॉब लग गई, आपके पास इनकम आएगी, पैसा आएगा, then आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। चलिए तो डिस्कस करते हैं आगे। तो यहाँ तक हम लोगों ने चीज सीखा गुणनखंड क्या होते हैं। अब बात करते हैं अभाज्य गुणनखंडों की। तो अभाज्य गुणनखंड कैसे निकालते हैं, तो अभी मैंने आपको बताया। सपोज मैंने एक नंबर ले लिया यहाँ से, कौन सा नंबर ले लेते हैं हम लोग, 140। तो निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य, ये वही सवाल है आपके, 140 मैंने ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिया 140, तो 140 को ऐसे सवाल आएगा, 140 को, और ये एमपी बोर्ड में आ चुका है, मतलब ये आईएमपी सवाल है, इस इंपॉर्टेंट लिख रहा हूं मैं। 140 को उसके अभाज्य गुणनखंड के, अभाज्य साथ में नोट करते चलेंगे, अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखिए, गुणनफल के रूप में लिखिए। तो हमें 140 को लिखना है, पर जो 140 है उसका रूप बदलना है। तो कैसे बदलेंगे, तो हम लिखेंगे हल, हल, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, 140 के अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। 140 के अभाज्य गुणनखंड, तो हम लोग लिखेंगे 140 और इसके क्या निकालेंगे, अभाज्य गुणनखंड। किससे भाग देंगे, 2 से। कितनी बार जाएगा, 7 बार, ये 0। फिर किससे देंगे, 2 से। कितनी बार जाएगा ये, 35 बार। फिर किससे देंगे, 5 से। तो कितनी बार जाएगा, 7 से। फिर देंगे किससे, 7 से। तो ये आंसर आ गया आपका।
आंसर नहीं आया, यहाँ पर आ गया एक। अच्छा यार यहाँ पर एक ट्रिक और थी ना जो मैंने बताई थी आपको, 140 को देखो डायरेक्टली भी आप समझ सकते हो। सर ये जीरो क्यों आया? जीरो इसलिए आया क्योंकि यहाँ पर एक 2 होगा और एक 5 होगा, और क्या है 14, 14 का मतलब क्या होता है 2 गुणा 7, तो इसका मतलब कि एक दूल्हा दुल्हन तो शादी कर ली है और एक दुल्हन यहाँ है, इस 14 के पास, 14 के घर में एक दुल्हन है और एक बाराती है 7, तो इसका मतलब एक दुल्हन है और एक ये कितनी हो गई 2, तो भी आपका आंसर आ गया। देखो जरा वहां भी वही है। तो 140 को हम क्या लिख सकते हैं, 140 को हम लोग लिख सकते हैं, यहाँ पर लिख भी दो, 140 को उसके अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखने पर, 140 को उसके अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखने पर, ऐसे 140 को उसके अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखने पर लिख दो। तो इसको अगर हम लिखेंगे तो क्या लिखेंगे सर, 140 को लिख सकते हैं 2 की घात 2 गुणा 5 गुणा 7, 2 कितनी बार है 2 बार, गुणा कितना 5 गुणा कितना 7, तो यही हो गया आपका आंसर, यही हो गया आपका आंसर। तो अगर आपको ये चीज़ें समझ में आई है तो आप ये लोग देखेंगे कि आपकी जो बुक है उसमें प्रश्नावली 1.1 जो है, प्रश्नावली 1.1 निकालेंगे और ये सवाल देखेंगे। पहला सवाल हम लोगों ने अभी कर लिया, पहला हमारा हो गया है। दूसरा देखिएगा 156, तो आप खुद करिएगा, मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ। दूसरा सवाल जो है वो है 156, तो 156 के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे, 2 से भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा 7 टाइम 8 टाइम, 2 7 14 बचा 1, तो यहाँ पर हो जाएगा 16, 2 8 16। फिर 2 से भाग देंगे, 2 3 6 बचा 1, 2 6 18। फिर 2 से भाग देंगे, 1 मिनट, 2 9 18 आएगा। 39 किससे डिवाइड हो रहा है 3 से, तो 3 से 3 1 जा 3, 3 3 जा 9, और 13 किससे डिवाइड हो रहा है 13 से, तो 13 एकम 13। इसका मतलब मैं 156 को क्या लिख सकता हूँ, 156 को उसके अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखना हो तो 2 कितनी बार है 2 बार, एक बार है 3 और एक बार है 13, तो ये आपका आंसर आ गया। ऐसे ही तीसरा आपका सवाल जो है वो देखिएगा, नोट भी कर सकते हैं, आपका जो है पक्का नोट जिसको आप बोलते हो वो बन जाएगा आपका, ठीक है। तो 38 25, हालांकि आप लोग थ्योरी को भी डिटेल में लिखें, ठीक है। तो 38 25 के अगर हम अभाज्य गुणन निकालें तो क्या होगा 38 25। चलो तो सबसे पहले हम लोग इसमें किसका भाग देके देखेंगे, 3 का, क्योंकि 2 का तो जाएगा नहीं, लास्ट में 5 है, तो 3 का भाग देंगे तो 3 एकम 3, बचा कितना कुछ भी नहीं, 3 2 6 बचा 2, 3 7 21, 3 पंजे 15, ठीक है। फिर 3 से अगेन डिवाइड हो रहा है ये, तो 3 का 12 में देंगे तो 3 चौक 12, 3 2 6, 3 पंजे 15।
5 2 7 4 11। अब इसमें भाग नहीं जा रहा है तो 7 का भाग देके देखो, क्या 7 का भाग जा रहा है इसमें? नहीं जा रहा है। 7 का नहीं जा रहा है तो फिर किसका देके देखेंगे हम? 5 का। 5 का देखिए, 3 और 5 का देंगे, 7 का नहीं। 5 का भाग दिया हमने तो 5 से कितनी बार गया ये? 8 बार, बचा कितना? 2, 5 25। फिर 5 से देंगे तो 5 एकम 5, 5 7 35, यह आपका आ गया 17। तो यहाँ पर आप लिख देंगे 17 में 17 का ही भाग जाएगा, क्यों? क्योंकि 17 अभाज्य है, 17 को कोई डिवाइड नहीं कर सकता, 17 को केवल 1 और 17 ही डिवाइड करता है। तो यहाँ पर आपने लिखा 38 25 जो होगा वो कैसे डिवाइड होगा? 3 की पावर 2, 5 की पावर 2 गुणा 17, ये आपका आंसर आ गया। ऐसे ही हमारे पास तीसरा हो गया, तीसरा सवाल हो गया अगर हमारा, तो हम लोग देखेंगे 5005 को, 5005 को सॉल्व करेंगे और 7429 को भी सॉल्व करेंगे। चलिए तो 5005 को देख लेते हैं। यहाँ पर हम लोग देखेंगे जो चौथा सवाल था हमारा, 5005 को अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखना है। तो हमने लिखा 5005 और इसको डिवाइड किया हमने 3 से, तो 3 का भाग इसमें जाएगा नहीं, 2 का भी नहीं जा रहा है, तो हमारे पास जो ऑप्शन आया वो 5 का आया। तो जैसे ही आपने 5 से भाग दिया तो यहाँ पर आएगा 1001। अब 5 का भाग हम दे चुके हैं तो किसका देके देखेंगे? 7 का। 7 का भाग दे के देखो क्या जा रहा है, तो 7 से भाग देंगे तो 7 एकम 7, बची यहाँ पर 3, 7 चौक 28, बचा यहाँ पर 2, 7 3 21। फिर हम देंगे किसका भाग इसमें? 11 का। तो 11 का भाग देंगे तो 11 एकम 11, बचेगी कितनी यहाँ पर 3, 11 3 33। अगेन हम लोग देंगे 13 का। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं 5005 को अगर हम अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखते हैं तो आंसर आपका कितना आएगा? 5 गुणा बेटा 7 गुणा बेटा 11 गुणा बेटा 13। क्या आपको क्लियर है ये चीज़? ठीक है, हाँ भाई ऐसे ही पढ़ सकते हैं यार। अब आप लोग सोचो कि ऐसा टीचर होना चाहिए जो पढ़ाए भी और बीच बीच में एक डांसर ले आए तो टीचर हट जाए और वो डांस करके दिखाए तो मजा आएगा। कोई रामलीला थोड़ी ना चल रही, गम्मत चल रही क्या? रामलीला चलती ना वहाँ पर, रामलीला में होता है, कहीं गाँव में रामलीला आपने देखी होगी, रामलीला देखी है क्या? बहुत सारे बच्चे जानते होंगे, जो बच्चे जानते हैं रामलीला, गाँव में रामलीला होती है, वो कमेंट में लिखो कि रामलीला आपने देखी है। तो वहाँ पर क्या होता है ना, जब रामलीला चलती है ना तो उसमें ये होता है कि कोई भी पार्ट होता है, जैसे राम आए है ना, राम का जो रोल था उनने प्ले कर दिया, अब लोग बोर हो जाते हैं राम का रोल देख के, जबकि एक्चुअल में रामलीला का जो था रामायण को ही दिखाना था, मतलब राम भगवान के अपने जीवन की जीवनी दिखानी थी उसमें, बट उस जीवनी को देखने में लोग क्या हो जाते हैं, बोर हो जाते हैं, इसलिए बीच में क्या आ जाता है, नाचने वाला आ जाता है। तो हर जब भी कहीं पर रामलीला होती है तो रामलीला मंडली वाले एक नाचने वाले को बुला लेते हैं जो साड़ी पहन के, बेसिकली वो जेंट्स होता है पर वो साड़ी पहन के डांस करके लोगों को दिखाता है और बड़ा मजा आता है उसमें उनको। तो वैसे अगर आप यहाँ सोच रहे हो कि टीचर पढ़ाए और पढ़ने में हम बोर हो गए तो बीच में डांस हो, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। ठीक है, चलिए तो आगे हम बढ़ते हैं। कोशिश हम लोग कर सकते हैं कि थोड़ा सा आपको एंटरटेन करें, पर वो एंटरटेन हमारी कोशिश हो कि हमारी पढ़ाई से रिलेटेड ही हो, बाहर ना हो। तो जितना भी एंटरटेन होगा वो हमारी पढ़ाई से ही रिलेटेड होगा, उससे बाहर हम नहीं जाएंगे, जैसे कि अभी हमने किया। चलिए, तो अगला जो हमारे पास है वो क्या है, 7429। लास्ट क्वेश्चन हमारा है 7429। इसको अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखना है 7429। तो मुन्ना इसमें भाग किसका जा रहा है, मैं ट्राई करूंगा सबसे पहले 7 का, क्योंकि इसमें 3 का, 2 का, 5 का नहीं जा रहा है। मैंने देख लिया, आप ट्राई कर लो। 7 एकम 7 भाग नहीं जा रहा है तो 0 42 7 6 42, तो मुन्ना इसमें 7 का भी नहीं जा रहा है। तो हम लोग फिर ऑप्शन हमारे पास क्या बचा कि 7 का नहीं जा रहा है तो 11 का दे लेते हैं। तो 11 6 बोलो 66, ठीक है, बचा कितना 8। फिर 11 7 77, बचा कितना 5, तो 11 का भी नहीं जा रहा है। अब 11 का नहीं जा रहा है तो 11 के बाद कौन सा नंबर लेंगे, 12 नहीं लेंगे, हम प्राइम नंबर लेते हैं, केवल अभाज्य नंबर लेते हैं। तो 7 के बाद 11 आ रहा है, 11 के बाद 13 आ रहा है, 13 के बाद 17 आ रहा है। तो हम लोग यहाँ पर 13 से डिवाइड करके देखते हैं, ठीक है। तो 13 का भाग आप चेक करोगे तो 13 चौक 52, 13 पंजे 65, बची कितनी 9, 13 छह 78, 13 साती 91, तो 13 का भी नहीं जा रहा है। तो बेसिकली यहाँ पर जो भाग गया वो गया सबसे पहले 17 का। तो आप 17 का दोगे, उसके बाद इसमें जाएगा 19 का और उसके बाद जाएगा 23 का। ये मुझे याद है क्योंकि मैंने इतनी बार पढ़ा दिया है चीज़ों को, पर आप लोगों को आराम आराम से करके ही देखना पड़ेगा क्योंकि आप पहली बार पढ़ रहे हो। तो 17 का भाग दोगे इसमें, तो 17 का भाग कितनी बार जाएगा, 7 4 2 9। 17 का पहाड़ा तुमको आना चाहिए। 17 चौक 68, बचा कितना 8, ठीक है, 8 नहीं बचेगा 6 बचेगा। 17 का भाग दिया, 17 चौक 68, 2 6, फिर 17 तिया 51, ठीक है। अब 51 के बाद बचा कितना 11, तो 17 7 119, 437। अब 19 का भाग देंगे तो 19 दुआ 38, बचा कितना 7, बचेगा 5, 57 हो गया। 19 तिया 57, तो यह आपका हो गया 23, और 23 से भाग दोगे तो 1। तो ऐसे कुछ डाटा को याद भी कर सकते हो। 74 29 का जो फैक्टर होगा वो होगा 17, 19 और 23। और एक अच्छी बात यहाँ पर क्या है कि ये 17, 19, 23 तीनों ही अभाज्य नंबर हैं और साथ में आने वाले हैं। मतलब 17 से 23 के बीच में इसके अलावा कोई अभाज्य नहीं है। 17 के बाद अभाज्य सीधा 19 ही आएगा, 19 के बाद 23 ही आएगा। तो कभी कभार सवाल में ये पूछ लेता है कि 74 29 को क्रमागत अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में लिखिए। क्रमागत, तो वैसे भी वो क्रमागत ही है। 17 के बाद क्रम में कौन सा आएगा, 18 गिनती में आती है भाई, प्राकृत संख्याओं में 17 के बाद 18 आएगा। अगर हम अभाज्य संख्याओं की बात करें तो 17 के बाद जो अभाज्य आएगा वो 19 आएगा, 19 के बाद जो अभाज्य आएगा वो 23 आएगा। क्लियर बात यहाँ तक? चलिए, तो ये प्रश्नावली 1.1 थी आपकी, ठीक है, जिसमें हमने पहला सवाल कवर किया और हमने समझा अभाज्य गुणनखंड क्या होता है। अगला टारगेट जो हमारा आज की क्लास का रहेगा वो रहेगा एलसीएम एंड एचसीएफ। तो यहाँ पर हम लोग एक छोटा सा एग्जाम्पल लेंगे एलसीएम और एचसीएफ का। तो हिंदी मीडियम वाले छात्र हो चाहे इंग्लिश मीडियम वाले छात्र हो, आप एलसीएम को एलसीएम ही लिखो, हिंदी वाले भी, और एचसीएफ को एचसीएफ ही लिखो, कोई सुनिए आपके बुक में भी वही लिखा हुआ है। तो एलसीएम का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है? तो एलसीएम का मतलब होता है लिस्ट, सी का मतलब होता है मुन्ना कॉमन, और एम का मतलब होता है मल्टीपल, है ना। तो लिस्ट मतलब छोटे से छोटा, छोटे से छोटा, सबसे छोटा, सबसे छोटा भी बोल सकते हो। कॉमन मतलब ऐसा नंबर जो सभी में आए, सभी में हो। और मल्टीपल मतलब होता है गुणज। गुणज अगर नहीं समझ आ रहा है तो मैं अपनी भाषा में वो लिख दूं पहाड़ा। तो हम लोग एक पहाड़ा ढूंढ रहे हैं। किसका पहाड़ा? दो नंबर हमें दिए हो, जैसे मान लो मुझे एक नंबर दिया है साहब 20 और एक नंबर दिया है मुझे 32, और मुझे बोला गया है कि 20 और 32 का एलसीएम पता करो। क्या बोला गया है कि 20 और 32 का एलसीएम क्या होगा, 20 और 32 का एलसीएम क्या होगा। तो मैंने लिखा कि 20 और 32 का अगर हमें एलसीएम निकालना है तो m का मतलब होता है हमें एक पहाड़ा निकालना है। क्या निकालना है? पहाड़ा। किसका पहाड़ा? सर एक ऐसा नंबर बताओ जो 20 के पहाड़े में भी आए और 32 के पहाड़े में भी आए। मतलब एक पहाड़ा, मल्टीपल, मल्टीपल का मतलब होता है पहाड़ा। किसका पहाड़ा? 20 का और 32 का पहाड़ा। तो एक नंबर हमें ढूंढना है कॉमन जो 20 के पहाड़े में भी आए और 32 के पहाड़े में भी आए, ऐसा एक कॉमन नंबर और छोटे वाला, क्योंकि बड़े नंबर तो और भी मिल जाएंगे, छोटा नंबर चाहिए। तो हम लोग इसको कैसे निकालते हैं? तो आप देखेंगे कि हम सबसे पहले इसमें यूज करेंगे गुणनखंड विधि का। कौन सी विधि? अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा। क्या लिखा है? अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा एलसीएम निकालो। तो अभाज्य गुणनखंड पहले करना पड़ेगा। तो ये जो हम करते हैं इसको बोलते हैं अभाज्य गुणनखंड करने की विधि। मैंने पहले ही बोला था 2 का भाग दोगे तो कितना आएगा, कितना आएगा भाई? अच्छा मैं इसको शॉर्ट में करूँ क्या? 20 में एक शादी हो चुकी है, मतलब एक दुल्हन ने शादी कर ली, एक दुल्हन तुम्हें दिख रही है, तो 20 का मतलब हो गया बेटा 2 की पावर 2 और एक दूल्हा है जिसकी शादी हुई है 5। आप चाहो तो कर लो, या आप वैसे भी कर सकते हो, ऐसे आप भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। 2 का भाग दोगे 10 बार जाएगा, फिर 2 का भाग दोगे 5 बार जाएगा, फिर 5 का भाग दोगे 1 बार जाएगा। तो क्या समझ में आया आपको कि 20 को हम लिख सकते हैं 2 की पावर 2, 2 की घात 2 गुणा 5। ऐसे ही 32 की अगर हम बात करें तो 32 का मतलब होता है 2 2 4, 4 2 8, 2 16, 2 32, 2 की घात 5।
तो जो 32 है उसमें है ना 2 2 का भाग ही जाएगा, केवल 2 का भाग जाएगा 16 बार, फिर 2 का भाग जाएगा 8 बार, फिर 2 का भाग जाएगा मुन्ना 4 बार, फिर 2 का भाग जाएगा मुन्ना 2 बार, और फिर 2 का भाग जाएगा मुन्ना 1 बार। ठीक है, मुन्निया भी है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे कि अगर हमें एलसीएम निकालना है तो एलसीएम कैसे निकालते हैं। तो ध्यान देंगे कि जब भी हमें एलसीएम निकालना हो तो हमें क्या करना है, हमें करना है कि यहाँ जितने भी अभाज्य गुणनखंड हैं सबको लिखना है, सारे अभाज्य गुणनखंड लिखना है, सारे अभाज्य गुणनखंड लिखना है। ये परीक्षा में ऐसा नहीं लिखना है आपको, ये तो मैं आपको सिखाने के लिए लिख रहा हूँ, याद रहे। गुणनखंड लिखना, सारे अभाज्य गुणनखंड बड़ी घात के साथ लिखना है, बड़ी घात के साथ लिखो या लिखना है। तो आप मुझे बताओ कि अगर मुझे एलसीएम निकालना है 20 का और 32 का, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे सारे गुणनखंड लिखना है। देखो हमने गुणनखंड में क्या क्या किया, 2 है, 5 है और 2 है। कहने का मतलब 2 है और 5 है, 2 दो बार है, तो ऐसा तो कि दो बार लिखेंगे, एक ही बार एक नंबर को लिखना है, पर सबको लिखना है, छोड़ना किसी को मत, चुन चुन के लिखना है हर एक को। तो मैंने सबको लिख दिया। अब बड़ी घात लिखना है, क्या लिखना है, बड़ी घात। तो बड़ी घात लिखना है तो आप मुझे बताओ, यहाँ पर लिख दिया मैंने बड़ी घात, तो यहाँ पर 2 की घात 5 है, यहाँ 2 है, तो बड़ी कौन सी है, 5 है। यहाँ पर 5 की घात 1 है और यहाँ 5 है ही नहीं, 0 है घात, तो बड़ी घात कौन सी हुई, 1 हुई। अब आप इसको सॉल्व कर लो, तो ये 2 की घात 5, 2 की घात 5 का मतलब होता है 32 गुणा 5, तो आंसर कितना आ जाएगा, 160। 160 एक ऐसा नंबर है, 160 एक ऐसा नंबर है जो 20 के पहाड़े में भी आएगा 8 बार में। अब 20 का पहाड़ा 8 बार बोलो 160 आएगा, और 32 का पहाड़ा 5 बार बोलो तो भी आएगा। मतलब 160 एक ऐसा नंबर है जो 20 के पहाड़े में भी आएगा और 32 के पहाड़े में भी आएगा और 320 भी आएगा, ठीक है, 480 भी आएगा इनके पहाड़े में, पर वो बड़े नंबर हो गए। हमें कौन सा चाहिए था, हमें चाहिए था लिस्ट छोटा। तो 160 से छोटा नंबर कभी नहीं मिलेगा आपको, 160 से छोटा नंबर आपको कभी नहीं मिल सकता जो 20 के पहाड़े में भी आए और 32 के पहाड़े में भी आए। तो दोनों ही नंबरों का ये जो है कॉमन पहाड़ा है, कॉमन मल्टीपल है और लिस्ट वाला मल्टीपल है, छोटे वाला, इसीलिए हम उसको कहते हैं लिस्ट कॉमन मल्टीपल। इन दोनों के पहाड़े में कॉमन और छोटा। आगे बात समझ में? चलिए, तो एलसीएम क्लियर हुआ आपको, ठीक है। अब अगर हम बात करें एचसीएफ की, तो एचसीएफ में क्या करते हैं, एचसीएफ भी ऐसे ही होता है, पर अगर हम लोग हाईलाइट करें किसको, एचसीएफ को, तो एचसीएफ में क्या करना है हमें, एचसीएफ में ध्यान देना, हमने यहाँ पर क्या लिखा, सारे अभाज्य गुणनखंड लिखना है, पर एचसीएफ में सारे नहीं लिखना है। एचसीएफ में क्या लिखना है, केवल कॉमन वाले ही गुणनखंड को लिखना है, कॉमन गुणनखंडों को लिखना है, कॉमन गुणनखंडों को और छोटी घात के साथ लिखना है, छोटी घात, तो ये आपका HCF आ जाएगा। कैसे, मैं यहाँ पर निकाल रहा हूँ HCF। क्या कहा मैंने कि HCF निकालना हो तो कॉमन गुणनखंडों को लेना है, केवल कॉमन को, मतलब ऐसे गुणनखंड लेना हमें जो दोनों में हो। जैसे यहाँ पर देखोगे आप तो यहाँ पर क्या था कि सर 2 यहाँ भी था, 2 यहाँ भी था, 5 यहाँ था, यहाँ नहीं था, पर हमने सबको लिया। पर HCF क्या कहता है कि केवल किनको लेना है, HCF किसका निकाल रहे हैं हम लोग, HCF हम लोग निकाल रहे हैं 20 का और 32 का। तो HCF में हमें कॉमन लेना है, केवल कॉमन कौन है, देखो 2 यहाँ भी और 2 यहाँ भी, दोनों जगहों पे, तो कॉमन को लेना है और घात बड़ी वाली नहीं, घात लेना है छोटी वाली, 2 को लेना है। तो ये हो गया आपका 2 की घात 2 मतलब 4। अब फाइनली जरूरत आ गई है तुम्हें चीजें बताने की। LCM जो होता है ना वो पहाड़ा होता है। क्या होता है भैया, LCM जो होता है ना वो पहाड़ा होता है, और HCF जो होता है ना वो जिगर का टुकड़ा होता है। ठीक है, तो LCM जो है वो पहाड़ा होता है। किनका पहाड़ा, जिन नंबरों का हम LCM निकाल रहे हैं, LCM इन नंबरों का पहाड़ा होता है, और HCF जो होता है ना इनका टुकड़ा होता है। कहने का मतलब अगर आप 20 के टुकड़े करोगे तो उन टुकड़ों में 4 जो है वो सबसे बड़ा टुकड़ा आएगा, हाईएस्ट। तो इसका फुल फॉर्म जो होता है हाईएस्ट कॉमन मल्टीपल। क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन मल्टीपल। लिख देता हूं मैं यहाँ पर, HCF मतलब होता है हाईएस्ट, मतलब बड़ा, यहाँ भी कॉमन होना चाहिए, मल्टीपल नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर है टुकड़ा, फैक्टर। तो किसी नंबर के जब टुकड़े करेंगे तो किसी भी नंबर का टुकड़ा बड़ा नहीं आता है, छोटा आता है, इसीलिए HCF नंबरों से छोटा होता है और LCM नंबरों का पहाड़ा होता है। जब भी हम किसी नंबर का पहाड़ा बोलते हैं तो उत्तर बड़े आते हैं, तो ये बड़ा आता है। तो याद रखना LCM बड़ा होता है, HCF छोटा होता है। HCF नंबरों का एक टुकड़ा होता है, मतलब HCF एक ऐसा नंबर होता है जो नंबरों को डिवाइड करता है। 4 के पहाड़े में 20 भी आएगा और 4 के पहाड़े में 32 भी आएगा। तो 4 के पहाड़े में 20 भी आ रहा है और 32 भी आ रहा है, इसका मतलब वो HCF है। और 4 से बड़ा या हाईएस्ट नंबर है, इनको डिवाइड करने वाला 20 को और 32 को पूरा पूरा डिवाइड करने वाला ये बड़े से बड़ा नंबर है, हाईएस्ट नंबर है। इससे बड़ा नंबर नहीं मिलेगा, छोटा मिल जाएगा। 2 का भी भाग जाता है 20 में और 32 में भी जाता है, पर हमें हाईएस्ट निकालना था। क्या निकालना था? हाईएस्ट, बड़े से बड़ा। तो 4 एक ऐसा नंबर है जो 32 को भी डिवाइड करेगा और 20 को भी, और इससे बड़ा नंबर नहीं है, इसलिए इसको बोलेंगे हाईएस्ट कॉमन, मतलब दोनों को डिवाइड करेगा और टुकड़ा फैक्टर है, और ये LCM है। उम्मीद है आपको चीजें समझ में आई होगी। LCM नंबरों का पहाड़ा होता है, कहने का मतलब LCM नंबरों से डिवाइड होता है और HCF से नंबर डिवाइड होते हैं। LCM नंबरों से डिवाइड होता है और HCF से नंबर डिवाइड होते हैं। क्लियर बात यहाँ तक?
तो ये कहानी थी एलसीएम और एचसीएफ की। एलसीएम निकालोगे तो जितने भी गुणनखंड आपने निकाले सबको लिखना है यहाँ पर, रिपीट नहीं करना, और पावर बड़ी वाली, घात बड़ी वाली। एचसीएफ निकालना है तो सारे नंबरों को नहीं लिखना है, केवल किनको लिखना है, कॉमन नंबरों को। जैसे यहाँ पर और यहाँ पर कॉमन क्या है, दो कॉमन है, तो कॉमन को लेना है केवल, और घात कौन सी, छोटी वाली। एचसीएफ में घात छोटी वाली, एलसीएम में घात बड़ी वाली। एचसीएफ में केवल कॉमन लेना है, एलसीएम में सबको लेना है, चुन चुन के, एक को नहीं छोड़ना है। चलिए, तो ये बात आपको समझ में आ गई। अब हमने देखो क्या किया, हमने 32 का और 20 का क्या निकाला, एलसीएम और एचसीएफ। तो दो नंबर थे हमारे पास, मान लेते कि एक नंबर है x 20 और दूसरा नंबर है y 32, और हमने एलसीएम निकाला किसका, x और y का। तो एलसीएम कितना आया हमारा, एलसीएम जो हमारा आया x और y का वो आया 160, और एचसीएफ जो हमारा आया x और y का वो कितना, या x और y नहीं लिखते हम लोग, यहाँ पर लिख देते 20 और 32 का, तो ये आया 160, और एचसीएफ जो आया 20 और 32 का वो आया 4। अब मैंने यहाँ पर क्या देखा कि जो दो नंबर हैं हमारे पास, ये इन दोनों नंबरों का मैंने किया गुणा। तो जब मैंने दोनों नंबरों का गुणा किया तो 20 का और 32 का गुणा किया, जिन नंबरों का हम एलसीएम और एचसीएफ निकाल रहे हैं उनका गुणा करके देखा मैंने, तो आंसर मेरे पास कितना आया 160, 20 32 दुआ 64, 640 आ रहा है। ठीक है, तो कितना आ गया 640। फिर मैंने कहा कि काम करते हैं, एलसीएम का गुणा करते हैं किससे, एचसीएफ से। तो एलसीएम कितना है 160 और एचसीएफ कितना है 4। तो यहाँ पर देखोगे तो भी आंसर कितना आ रहा है 640। तो इन दोनों इक्वेशन से हमें क्या पता चला कि चाहे आप नंबरों का गुणा करो, चाहे आप एलसीएम और एचसीएफ का गुणा करो, दोनों के आंसर बराबर आते हैं। तो यही एक संबंध होता है एलसीएम और एचसीएफ में। तो एलसीएम व एचसीएफ में एक संबंध हो गया, एलसीएम एचसीएफ व नंबरों में, एलसीएम एचसीएफ व संख्याओं में संबंध। संख्याएं कौन सी, जिनका हमने एलसीएम एचसीएफ निकाला है, संख्याओं में संबंध। तो क्या संबंध आया, संबंध लिख भाई, संबंध नहीं संबंध। तो यहां पर हमने देखा कि दोनों नंबरों का जो गुणनफल होता है वो बराबर होता है उनके एलसीएम और एचसीएफ के गुणनफल के। तो हम लोग कह सकते हैं कि दो संख्याओं का गुणनफल, क्या कह सकते हैं, दो संख्याओं का गुणनफल उनके एलसीएम और एचसीएफ के गुणनफल के बराबर होता है। ठीक है, तो क्या कह सकते हैं हम लोग कि दो संख्याओं का गुणनफल, लिख लोगे आप इसको भी, दो संख्याओं का गुणनफल, ये थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है ना, बाद में फ्यूचर में आपको बहुत काम में आएगी। दो संख्याओं का गुणनफल उनके एलसीएम व एचसीएफ के गुणनफल के बराबर होता है, गुणनफल गुणनफल कैसे लिखेंगे भैया, गुणनफल के बराबर होता है। अतः मान लेते हैं वो दो नंबर x और y है, तो इनका जो गुणनफल होगा वो उनके एलसीएम और HCF के गुणनफल के बराबर होगा। क्लियर? तो ये हो गया संबंध एलसीएम और HCF। और संबंध का भी हम यूज करेंगे, कहाँ यूज करेंगे, आइए हम लोग एक सवाल देख लेते हैं। तो आपकी बुक में एक सवाल है एनसीईआरटी में और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में आते रहता है, ठीक है। तो ये है आपका सवाल नंबर 4, बुक का प्रश्नावली 1.1, 1.1 का सवाल नंबर कौन सा है, ये 4। तो देखो यहाँ पर क्या दिया है आपको, जो दिया है, दिया है और बत्ती भी है, दिया है और बत्ती भी है, दिया और बाती। तो HCF किसका, 306 का और 657 का, तो ये कितना आ गया है 9। 306 का और 657 का HCF कितना है 9। और बोला है इसने कि फाइंड the LCM, तो हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है एलसीएम किसका, इन्हीं दो नंबरों का। तो यहां से हमें पता चला कि सर दो नंबर हैं, एक नंबर कौन सा है 306, दूसरा नंबर कौन सा है 657, और क्या पता है HCF पता है दोनों का कितना है 9, और हमें क्या पता करना है LCM। तो हम लोग लिखेंगे कि हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि दो नंबरों का जो प्रोडक्ट होता है और एलसीएम HCF का जो गुणनफल होता है वो बराबर होता है। एलसीएम HCF का गुणा करने पर जो उत्तर आएगा वही उत्तर आता है दोनों नंबरों का गुणा करने पर। तो एलसीएम तो हमें पता नहीं है, HCF कितना है 9 और x कितना है 306 और क्या है भैया 657। तो यहाँ से आप एलसीएम निकालोगे तो 306 गुणा 657 और ये जो 9 गुणा में था वो इधर कहाँ आएगा भाग में, जो गुणा में होता है वो भाग में आता है। और जब सबको डिवाइड कर दोगे तो आपका जो एलसीएम आएगा वो आंसर आएगा 22338। तो ये गुणा मैंने कैसे कर दिया, तो ये मुझे याद है, आपको भी याद होना चाहिए क्योंकि फिक्स क्वेश्चन होता है, हम वहाँ टाइम खराब ना करें। तो इसको अभी याद कर लेना कि इस सवाल का आंसर जो आता है 22338 आता है। एक बार चेक भी कर लेना, आंसर शीट में चेक कर लेना क्या यही आंसर है, क्योंकि मुझे याद है, कैलकुलेट नहीं किया, हो सकता है मिस कर जाऊँ, तो मुझे याद है कि इसका आंसर 22338 आएगा इसको कैलकुलेट करने पर। तो आप करके एक बार देख लो और अगर सही आए तो उसको याद कर लो, एग्जाम में समय बच जाएगा आपका, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में आते रहता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ तक कहानी क्लियर हो गई। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे।
चलो भैया एलसीएम एचसीएफ समझ लिया हमने, एक सवाल भी हो गया था हमारा। अब सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर, तो ये वापस वही सवाल रिपीट हो गया संबंध वाला। पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ और एलसीएम की एलसीएम ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना हमें? एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करना है। पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्म, जैसे ये दो युग्म है, युग्म मतलब होता है जोड़ा, दो नंबरों का जोड़ा ये है, दो नंबरों का युग्म ये है और दो नंबरों का युग्म ये है। तो इनका हमें निकालना है एचसीएफ और एलसीएम, दोनों निकालना है। तो ये आप लोग अच्छे से कर सकते हो। और ध्यान देना, विधि लगानी है आपको अभाज्य गुणनखंड वाली। कौन सी विधि लगानी है? अभाज्य गुणनखंड। तो पहला सवाल हमारे पास है, दो नंबर है हमारे पास 26 और 91। तो सबसे पहले हमने क्या किया, 26 के अभाज्य गुणनखंड किए, 2 का भाग दिया 13 बार, 13 का भाग दिया तो एक बार। तो हमने लिखा 26 को क्या, हमने लिखा 26 को सर 2 की घात 1 गुणा 13 की घात भी 1, घात 1 आप चाहो तो लगाओ और आपको अगर नहीं लगानी है तो मत लगाओ, वो नंबर अपने आप में एक होता है। ठीक है, चलिए तो दूसरा नंबर हमारे पास क्या है, 91। तो यहाँ पर हम भाग देंगे 7 का, तो 7 का भाग देंगे एक बार और 7 में बचा 3 तो 13, 13 7 91। तो यहाँ पर जो आया 91 के फैक्टर करेंगे हम, तो आंसर आएगा 7 टू the power 1 और 13 टू the power भी 1। अब हमने क्या सीखा था, हमने सीखा था कि अगर एलसीएम निकालना हो, किसका एलसीएम, 26 का और 91 का। तो थोड़ा सा आप याद करो कि हमने क्या कहा था। तो हमने आपसे कहा था कि अगर एलसीएम निकालना हो तो सबको लेना है चुन चुन कर, एक को भी मत छोड़ना। 2 13 7 13, तो 2 को ले लिया, 7 को ले लिया और 13 को ले लिया। 13 दो बार है पर दो बार नहीं लेना है, सबको लेना है पर रिपीट भी नहीं करना है। तो सबको ले लिया, आपको छूटा है क्या? नहीं। पावर कौन सी? बड़ी वाली। तो यहाँ पर बड़ी छोटी का रोल ही नहीं है, सबकी पावर 1 है। तो यही आपका आंसर हो जाएगा 14 इंटू 13, 13 13 169, 169 और 13 70 182। तो आपका आंसर आएगा 182। ये आपका एलसीएम आ गया। अब जरा फोकस करना, हमने एचसीएफ में क्या कहा था, किसको लेना है? एचसीएफ में हमने कहा था सबको नहीं लेना है, केवल कॉमन लेना है। इनमें कॉमन क्या है, तो यहाँ पर भी 13 है और यहाँ पर भी 13 है, और कॉमन के साथ पावर कौन सी, छोटी वाली। एलसीएम में पावर कौन सी, बड़ी वाली। अब यहाँ पर देखो 1 यहाँ भी और 1 यहाँ भी, तो छोटी भी बनी हुई, तो आंसर आपका कितना आ गया, आंसर आ गया 13, एलसीएम और एचसीएफ। तो सिमिलरली आपको इसको भी करना है और इसको भी करना है। एक बार कमेंट्स में लिख दो कि क्या आप ये लोग कर लोगे। अगर आप कर लेते हो तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज अगली क्लास में हम फिर से करवाएंगे। क्या अभी करवा दें? चलो अभी करवा देते हैं। 510 और 92। अगला सवाल सेकंड हमारे पास क्या देखिएगा, सेकंड सवाल है हमारे पास 501 चीज रह गई भैया, वहां पर ध्यान दो, सवाल पूरा नहीं किया। उसने बोला है तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल HCF LCM के बराबर होता है। तो यहाँ पर है ना, हमें इसकी जांच भी करनी पड़ेगी साहब। क्या करना पड़ेगा? इसकी जांच। अब जांच कैसे होती है देखिएगा। तो हमने निकाला LCM HCF। पहले हमने क्या किया यहाँ पर, हमने यहाँ पर किया अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड किए हमने, और फिर हमने क्या निकाला, हमने निकाला LCM and HCF दोनों। और अब हम यहाँ क्या कर रहे हैं, हम कर रहे हैं जांच कि क्या हमारा उत्तर सही है या नहीं, क्या हमने जो किया है वो सब सही सही किया है या उसमें कोई झोल किया है। तो जांच करेंगे। तो जांच कैसे करेंगे, हम दोनों नंबरों का गुणा करेंगे। दो नंबर हमारे कौन से हैं, दो नंबर हमारे 26 और 91। तो 26 और 91 का गुणा करोगे आप तो कितना आ रहा है जरा चेक करेंगे, तो आराम से गुणा करेंगे और आप यहाँ पर आंसर लिखेंगे। फिर हम लिखेंगे LCM और HCF का गुणा। तो LCM कितना है 182 इंटू 13, तो 13 दुआ 26 बचा 2, 80 और 3 8 24, 104, 104, 106 का 6 हासिल का या 10, 13 का 13, 23 66, आंसर आएगा 23 66। जब इनका गुणा करोगे तब भी आएगा 23 66। तो यहाँ पर समझ में आ गया कि दोनों नंबरों का जो गुणनफल है वो उनके LCM HCF के गुणनफल के बराबर है। दोनों नंबरों का गुणा करने पर उनके LCM HCF के गुणा करने पर बराबर उत्तर आ रहा है, इसलिए यह सही है। अतः यहाँ पर लिखोगे, अतः x into Y दोनों नंबरों का गुणा किसके बराबर है, उनके LCM और HCF के बराबर है। तो ये हो गई जांच। तो सिमिलरली आपको बाकी सवाल भी करने होंगे। हेलो, हाँ मैं वीडियो बना रहा हूँ बेटा, क्लास ले रहा हूँ मैं। अरे मैं क्लास ले रहा हूँ, ठीक है, अच्छा अच्छा ठीक है ना बेटा, चलो फिर अपन बात करते हैं ना, मैं क्लास ले रहा हूँ।
चलिए क्लियर यहाँ तक। तो सेकंड क्वेश्चन है हमारा 510 और 92 वाला। तो 510 और 92 सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास। हमें 510 का और 92 का एलसीएम एचसीएफ निकालना है। तो सबसे पहला काम हम करेंगे अभाज्य गुणनखंड, ठीक है। 13 7 91, तो 2 3 5 7 आएगा, ठीक है। 2 का भाग देंगे, 2 2 4, 2 पंजे 10, अगेन 2 पंजे 10, फिर 5 का भाग देंगे तो 5 25 1, फिर भाग देंगे 3 का तो ये गया 17 बार, फिर भाग देंगे 17 का तो ये आया 1। कहने का मतलब 510 को हम लोग लिख सकते हैं 2 गुणा 5 गुणा, चलो 3 गुणा 5 गुणा 7। मैंने यहाँ पर कोई फर्क नहीं पड़ता, आप पहले 3 से भाग दो या बाद में 3 से दो, बट अभाज्य नंबर ही होना चाहिए, भाज्य नहीं। आप 15 से भाग नहीं दे सकते, 15 का अगर जा रहा है पर 15 से आप नहीं दे सकते, वो गलत तरीका, अभाज्य नंबर होने चाहिए। ऐसे ही 92 का क्या लिखेंगे हम, 2 का भाग दिया, 2 चौक 8, 2 6 12, फिर 2 का भाग दिया तो आंसर आया 23, फिर 2 23 का दिया तो 23 आ गया, 1 आ गया। तो हमने लिख दिया 92 को 2 to the power 2 into 23। अब आप सबको अच्छे से पता है कि हम लोग एलसीएम कैसे निकालते हैं। सबको लेना है चुन चुन के, एक को भी मत छोड़ना। 2 भी आएगा, 3 भी आएगा, 5 भी आएगा, 7 भी आएगा और 23 भी आएगा। तो 2 आएगा, 3 आएगा, 5 आएगा, 7 आएगा और 23 आएगा। इसके अलावा कुछ है यहाँ पर नहीं है। 2 है, 3 है, 5 है, 7 है, 23 है। पावर कौन सी, बड़ी वाली। 2 की पावर 1 है, यहाँ 2 है, तो बड़ी पावर 2 लेंगे, बाकी सबकी पावर तो 1 1 ही है बड़ी वाली। सबका मल्टीप्लाई करोगे तो आपको एक आंसर मिलेगा, ठीक है। तो मल्टीप्लाई आप खुद करेंगे। अब आगे 23 चौक 92, 92 हो जाएगा और 7 21, 21 पंजे 105, 92 और 105 का मल्टीप्लाई करो तो आपको चीज़ें मिलेगी, मल्टीप्लाई करके मिल जाएगा। ये मल्टीप्लाई आप खुद करोगे। फिर हम लोग निकालेंगे क्या, HCF। HCF में क्या करना है, क्या सबको लेना है? बिल्कुल नहीं। क्या लेना है, कॉमन। दोनों में कॉमन क्या है, 2 कॉमन है। और HCF में पावर बड़ी या छोटी? छोटी। LCM में बड़ी, HCF में छोटी। तो HCF में छोटी 1 हो गई, तो HCF जो आ गया वो हमारा आ गया 2। अब यहाँ से आपको करनी है जांच, तो जांच आप खुद से करेंगे। क्या करेंगे, LCM और HCF का गुणा कर लोगे, x और y का गुणा कर लोगे, दोनों ही बराबर आएंगे, तो LCM HCF और गुणनफल बराबर आएगा। तो यही हमारी हो गई जांच। क्लियर। तीसरा सवाल जो बचा है 336 और 54। अगर इतनी चीज़ें आप पढ़ रहे हो ईमानदारी से तो 100% आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी, आप खुद से भी कर सकते हो, ठीक है। चलिए तो ये वाला हो गया आपका। अब देखिएगा यहाँ पर हमें अभाज्य गुणनखंड विधि, सेम कहानी यहाँ पर भी है, हमें यहाँ पर भी, पर यहाँ पर नंबर 3 3 है, यहाँ पर जांच नहीं करनी है, यहाँ पर जांच नहीं करनी है आपको, केवल एलसीएम एचसीएफ निकाल के छोड़ देना है। तो एक नंबर हमने लिया 12, है ना, तो 12 को हम क्या लिख सकते हैं, डायरेक्टली लिख रहा हूँ, 12 का मतलब होता है 2 की पावर 2 गुणा 3, 15 का मतलब होता है 3 की पावर 1 गुणा 5 की पावर 1, 21 का मतलब होता है 3 की पावर 1 गुणा 7 की पावर 1। आप बताओ एलसीएम में क्या करते थे हम लोग, सबको लेना है, किसी को मत छोड़ना, 2 3 5 और 7, पावर कौन सी, बड़ी वाली, एलसीएम में पावर लेते हैं बड़ी, 2 की बड़ी पावर 2, 3 की बड़ी पावर सब जगह एक ही है, 5 भी एक ही है, 7 भी एक ही, तो इसी का जो आपका एलसीएम आएगा 6 गुणा 35, ठीक है, 6 3 18, 180 और 30 210, तो ये आपका हो गया आंसर। ठीक है, फिर ऐसे ही आप यहाँ पर भी करोगे, 17 को हम क्या लिख सकते हैं, तो 17 को हम लिख सकते हैं केवल 17, क्योंकि अभाज्य नंबर। 23 के कोई गुणनखंड नहीं होंगे, 23 ही लिखेंगे, 29 के कोई गुणनखंड नहीं होंगे, 29 ही लिखेंगे। तो एलसीएम में क्या आ जाएगा हमारे पास, सबको लेना है, किसी को मत छोड़ना, तो 17 भी आएगा, 23 भी आएगा और 29 भी आएगा। इसका गुणा करने पर जो भी आंसर आए वही आपका आंसर। और एचसीएफ में क्या आएगा, अब आप कहोगे सर आपने कहा था कॉमन लेना है, क्या यहाँ पर कुछ कॉमन दिख रहा है? नहीं, पर एक है, भगवान है भैया, वो सब जगह होता है, दिखता नहीं है पर, तो भगवान सब जगह है, दिखता नहीं है, तो एचसीएफ आ गया 1। जहां पर कुछ भी कॉमन नहीं हो उसका एचसीएफ 1 होता है। और एक बात मैंने ये भी बताई थी, को प्राइम नंबर, सह अभाज्य संख्याओं में आपको लास्ट क्लास में पढ़ाया हुआ है, सह अभाज्य संख्याएं ऐसे नंबर जिसमें कुछ कॉमन नहीं होता, तो ये सह अभाज्य नंबर है। ये तीनों क्या हैं, 17, 23 और 29, ये तीनों ही नंबर क्या हैं, ये तीनों ही नंबर सह अभाज्य हैं। दुनिया में कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो इसको, इसको और इसको तीनों को डिवाइड कर दे। एक एक ऐसा नंबर है जो सबको डिवाइड कर सकता है, पर उसको इंक्लूड नहीं करना है। एक के अलावा अगर कोई ऐसा नंबर मिल जाए जो इनको डिवाइड कर सकता है तो सहभाज्य नहीं होगी, पर एक के अलावा दुनिया में एक भी नंबर नहीं है जिससे इन तीनों में भाग चला जाए, इसलिए वो सहभाज्य होगी। और हमेशा याद रखना, सह अभाज्य संख्याओं का एचसीएफ 1 होता है। तो अगर ये तीनों सहभाज्य है, मैं कह दूं ये तीनों सहभाज्य है, तो आपको एचसीएफ निकालना नहीं है, डायरेक्ट बोलना है कि सर सह अभाज्य संख्याओं का एचसीएफ हमेशा 1 होता है, हमेशा। क्लियर बात यहां तक? ठीक है। तो यहां पर आप देखोगे कि 8 9 25 भी सहभाज्य है, एक भी ऐसा नंबर नहीं है जो 8 को डिवाइड करे। 8 को डिवाइड करेगा तो 9 को नहीं कर सकता, 9 को करेगा तो 25 को नहीं कर सकता। तो यहां पर देखो कि ये भी तीनों सहभाज्य संख्याएं हैं, तो इसका भी जो एचसीएफ आएगा वो कितना आएगा, 1 ही आएगा। आप निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं है, पर ये पता होना चाहिए। क्लियर बात? तो ये तीसरा सवाल आपका हो गया। चौथा सवाल हम पहले ही कर चुके हैं आपका एनसीईआरटी का। पांचवा सवाल आप देखेंगे कि ये भी हम पहले कर चुके थे, 6 की पावर n, 6 की पावर n को हम क्या लिखेंगे, 6 की पावर n को हम लिखेंगे 2 इंटू 3 की पावर n। और इसने पूछा है कि क्या 6 की पावर n को हल करने पर n का कुछ भी मान आपको जो मन करे रख लो और उसको हल करो तो क्या कभी इसका एंड 0 पर होगा? तो सर किसी भी उत्तर के एंड में 0 तभी आता है जब उसके गुणनफलों में क्या हो, 2 भी हो और 5 भी हो, दूल्हा भी हो और दुल्हन भी हो। पर यहाँ पर 2 है बट 5 नहीं है। अतः इसको कैसे लिखोगे, मैंने लिखवाया हुआ है वीडियो में, पीछे रिवर्स करके देखना, और ये पीडीएफ भी मैं भेज दूंगा आपको, है ना। एप्लीकेशन पर, उड़ान डिजिटल के ऐप पर सारे नोट्स की पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखोगे अतः 6 की पावर n कभी का अंत कभी 0 पर नहीं होगा, का अंत कभी 0 पर नहीं होगा, या के अंतिम में कभी भी 0 नहीं आएगा, के अंतिम में कभी भी 0 नहीं आएगा, कभी भी शून्य नहीं आएगा। क्लियर बात यहाँ तक हो गया पांचवा सवाल। चलिए आगे बढ़ते हैं छठवां सवाल। तो कल हमने आपको बताया था अभाज्य संख्याएं क्या होती है और भाज्य क्या होती है। ऐसी संख्याएं जिनके 2 से ज़्यादा फैक्टर हो, ऐसी संख्याएं जिनके 2 से ज़्यादा फैक्टर हो, ठीक है। चलिए तो फिलहाल अभी हमारी जो क्लास है ना वो 1 घंटे के ऑलरेडी हो चुके, मैंने देखा। तो अब हमारे जो 2 सवाल बचे हैं वो अगली क्लास में हम कवर करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी हम 1 घंटा दे चुके हैं। तो मैं सवाल आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। अभाज्य संख्याओं से रिलेटेड है, क्या ये संख्याएं भाज्य हैं तो क्यों हैं? तो हमें पता है भाज्य संख्या क्या होती है, ऐसी संख्या है जिसमें एक और खुद के अलावा भाग जाए, ऐसी संख्या है जिनके 2 से ज़्यादा बच्चे हों, ऐसी संख्या है जिनके 2 से ज़्यादा गुणनखंड हो। तो आपको इसको सॉल्व करके यही पता करना है कि क्या इस नंबर में एक और खुद के अलावा भी भाग जा रहा है किसी का, अगर भाग जा रहा है तो हम कहेंगे भाज्य। इतनी सी बात है, ठीक है। इसके बाद जो लास्ट क्वेश्चन आपके पास है खेल के मैदान वाला, इसमें है ना आपको निकालना होगा एलसीएम। इसका एलसीएम 18 का और 12 का है ना। क्यों निकालेंगे या मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगा। जैसे आप एलसीएम निकाल लोगे वही आपका उत्तर होगा, आप आंसर माला में देखोगे। तो इसको एक बार पढ़ो, समझने की कोशिश करो, और नहीं आए तो कल की क्लास में मैं हूँ, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ मिलते हैं अपन कल की क्लास में फिर। Tata, bye bye, see you. और बहुत सारे बच्चे और भी आपके मित्र होंगे, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो के लिंक को आप स्टेटस पे भी डाल सकते हो और अपने क्लास के बच्चों को पर्सनली बोल सकते हो, पर्सनली आप खुद कि देखो ये वीडियो है ऐसा है, आप देखो, पर्सनली व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हो, उनको बताओ यहाँ से सीखो, चीज़ें बहुत डिटेल में चला रहे हैं हम लोग। और कमेंट्स में लिखो अगर कोई दिक्कत आ रही, कोई इशू आ रहा है पढ़ने में समझने में, तो आप लिखो, तो अगली क्लास में हम चीज़ों को कवर करके चलेंगे। तो कमेंट में लिखना मत भूलना, अगर आपको क्लास बहुत अच्छी लगी है तो भी लिखो, कोई इशू है तो भी लिखो, पर लिखना जरूर, ठीक है। चलिए बाय बाय, मिलते हैं अगली क्लास में, thank you.